बॉक लाया हुआ है हसन नसरल्ला, दरा हुआ है लेबनान का हिजबुल्ला संगठन, नसरल्ला को मार डालेगा इजरेल हसन नसरल्ला, इजरेल का दुश्मन नमबर दू, हिजबुल्ला का चीफ, इजरेल के खिलाफ नसरल्ला ने हमले का ताजा ओर्डर जारी किया है, इस ओर्डर के बाद हिजबुल्ला के लड़ाकों ने इजरेल पर साथ रॉकिट दागे हैं कि खाजिया ऱॉकाई ठॉकिब झायओं ष्भास का घर्डर का ओर्डर का का भर्र शालेश, झायओं झायओं का इस अहाँब लका वड्रल्ला वार् फी अद्वान इस्राइली इन फादिह अला दाहियत जनूबियती लगए। हसन नसरला जिस तरह से आक्शन में हैं उसे देख कर लगता है कि इसरेल ने नमबर टू टार्गेट सेट कर दिया है हमास का खात्मा करते करते इसरेल लेबनान में हेजबुला के लड़ाकों को चुन-चुन कर मारने बाला है नसरला खुलम-खुला इसरेल की ताकत को चैलेंज कर रहा है बदला लेने की धमकी दे रहा है जी बतला उस हमास के नेता के मारे जाने की जो लिबनान में च्छिप कर बैठा था इसरेल की सेना ने हमास के इस लीडर की तलाश की और मिलते ही बेरूत में मौत की नीम सुला दिया मौत हू कतलन और यद मन अला यद गतलत इल अंपिया वाद हूँ हाल शुहदाइना फि यदी लाइएं मालहु सिल आइडम बिल्मुनासबा माहसलल्योम फी जवाविल्मॉकद ताहिर आपको आगे दिखाएंगे कि हेजबुल्ला संगठन में इस्रेल की गूद से बचने के लिए कौन सी प्लैनिंग की है लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि जब नसर अल्ला ने कहा कि इस्रेल को छोड़ेंगे नहीं तो इस्रेल ने क्या प्रतिक्रिया दी है जवाब में इस्रेल ने कहा है कि हमले में हमास के उप प्रमुख की मौत लिबनान पर हमला नहीं था हमास के नत्रितों के खिलाफ की गई एक सर्जिकल श्ट्राइक में सालेह अल अरूरी की मौत हो गई 2006 के बाद ये पहली बार है जब इस्रेल की फौज लिबनान में घुसी और अरूरी को मार डाला हिस्बॉल्ला के लिए ये बेहद शर्मनाक है कि उसके रहते हुए इस्रेली सेना उसके इलाखे में घुस कर उसके चाहेते अरूरी को मार डाला हसन नसरल्ला के बारे में आप जानेंगे तो आपको अन्दाजा लगाने में मुश्किल नहीं होगी कि अब नसरल्ला का अगला कदम कितना खून बहाने बाला होगा बहागा नहीं होगी होगी प्रत्सकैंथ को स spectacular सूल्त का इसके लंग़ा रध़ा उन्हें होगीबём बाला जानें होगी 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 K बहागी में अन्हें उन्हें होगी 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 है अ में ओ il यानें में लो अिया बाला ओन पृम सालेह अल-अरूरी हमास के टॉप कमांडरों में एक था और इस्रैली सेना के हिट लिस्ट में शामिल था 57 वर्षिय अरूरी लेबनान में निर्वासन की जिन्दगी बिता रहा था इस्रैली सेना को काफी तिनों से इसकी तलाश थी अरूरी बिछले चार वर्षों से आईडिय अप के निशाने पर था मौका मिलते ही अरूरी को इस्रैली सेना ने मार डाला कहा जा रहा है कि अरूरी इस्रैल के डून हमले में मारा गया अरूरी हमास और हिजबुल्ला के बीच एक कड़ी था अरूरी के संपर्क सूत्रों के चलते ही हिजबुल्ला उसका खुल कर समर्थन करता रहा लेकिन इस्रैल ने नस्रैल्ला के सबसे करीबियों में से एक कुमार उसे बहुत बड़ा जटका दे दिया है लिहाज़ा नस्रैल्ला बदले की आग में जल रहा है इस्रेल के भय से नसरल्ला बाहर सार्वजनिक रूप से नहीं देखता लेकिन उसके बारे में जो जानकारी है वो ये है कि हसन नसरल्ला एक शिया आले मतलब धार्मिक विद्वान है जो लेबनान में हेजबॉल्ला ग्रुप के प्रमुक है इस प्रमुक को इस समय लेबनान के सबसे एहम राजनितिक दलों में गिना जाता है जिसकी अपनी सशस्त्र विंग भी है हसन नसरल्ला लेबनान के साथ साथ दूसरे अरब देशों में भी लोग प्री है इरान और अली खामनेई के साथ बहुत निकट के और विशेश संबन है हिस्बॉल्ला को अमेरिका की ओर से आतनकवादी संगचनों की सूची में शामिल किया गया है हिस्बॉल्ला का मकसद इस्रेल की वरबादी है इसरेल भी हिजबुल्ला को हमास से ज़्यादा शक्तिशाली दुश्मन मानता है ये भी क्लियर है कि बिना हिजबुल्ला के सफाय के या किसी शांती समझोते के इसरेल चैन से नहीं जी पाएगा क्योंकि हिजबुल्ला इस्रेल के खिलाफ हमले करने से बाज नहीं आएगा हिजबुल्ला के पास हत्यारों का बहुत बड़ा भंडार है जिसमें ऐसी मिसाइले शामिल हैं जो इस्रेली इलाकों में दूर तक हमला कर सकती है इसके पास हजारों प्रशिक्षित लड़ाके है इस्रेल के मुताबिक हिजबुल्ला के गरीब 45,000 लड़ाके है हिजबुल्ला के पास 120,000 से 130,000 मिसाइले हैं इन में तमाम लंबी दूरी तक मार करने वाली भी शामिल है इसके अलाबा हिजबुल्ला के पास एंटी टैंक हतियार, मानो रहे द्रोन, एंटी शिप मिसाइले और हवाई रक्षा प्रणाली मौझूद है जाहिर है इस्रेल को गाजा से भी ज्यादा मुश्किल आएगी अगर हिजबुल्ला के खिलाफ युद्ध का ऐलान किया तो लेकिन मुश्किल है कि हिजबुल्ला को रोकने के अलाबा इस्रेल के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है यही वज़े है कि इस्रेली प्रधान मंत्री वेनेमिन नेतनियाहू ने कह रखा है कि अगर हेजबुल्ला इस विवाद में दूसरा मोर्चा खोलता है तो उसको और कलपनी जवाब दिया जाएगा सवाल बनता है तो क्या लिबनान के खिलाब इस्रेल जन का ऐलान करने ही वाला है अगर ऐसा होता है तो फिर इरान आएगा वही इरान जिसने हमास को मुश्किल के वक्त छोड़ दिया इरान इस्रेल के हमले के वक्त हेजबुल्ला के साथ खड़ा होगा इन सवालों का जवाब एक लाइन में नहीं मिलेगा क्योंकि पूरा अरब वॉर्ड ऐसे ही हिजबुल्ला, हमास और हुथी विद्रोहियों को इसरेल के खिलाफ उतारता रहा है इसरेल के खिलाफ गोले और रॉकेट बरसाने वाले ये तीनों संगठन सिर्फ हथियार बंद संगठन नहीं है, बलकि अरबों के इसरेल के खिलाफ विरोध का प्रतीक है इरान खुलेयाम हिजबुल्ला का समर्थन करता है, भूती विद्रोहियों का साथ देता है, हमास को हथियारों की सप्लाई करता है लेखा ये बात तो बहुत साफ है कि इसरेल को फाइनली इरान से ही दो-दो हात करना होगा, तब ही इसरेल को सुकुन मिलेगा लेकिन ये भी ध्यान देने वाली बात है कि इरान अब सत्तर के दशकवाला इरान नहीं है, उसके पास भी कहा जाता है कि पर्मानू बं है अब ध्यान दीजे कि हिजबुल्ला के चक्कर में कैसे एरान और इज्रेल के बीच परमाणू युद छिड़ सकता है। लेबनान और हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला के पास लड़ाके हैं। इरान का समर्थन है, हथियार है, लेकिन घौर करने वाली बात है कि पूरा लेबनान हिजबुल्ला के साथ नहीं है। पूर युद लेबनान के लिए विनाशकारी होगा और इसके लिए जनता का समर्थन बहुत कम है। इसका कारण है कि लेबनान वर्षों से अधिक संकट का शिकार है। इसरेल से संघर्ष के बीच लेबनान के सैक्रों लोग अपने घरों के अंदर रहने या बेरूत के दूसरे शहरों की और भागने के लिए मजबुर हुए है। लेकिन हेजबुला इस तरह के पलायन से इसरेल के खिलाफ हमला बंद नहीं करने वाला। लेबनान और इसरेल के बीच के दुश्मनी भी नहीं नहीं है। 2006 में हेजबुला ने दो इसरेली सैनिकों को पकड़ लिया था। हेजबुला इसके बदले इसरेली कैद में बंद अपने लड़ाकों को छोड़वाना चाहता था। लेकिन इस्रेल ने शर्ट मानने की जगह हेजबुला के नेता हसन नसरल्ला के घर पर बंबारी करके जबाब दिया। इसके बाद दूनों के बीट 36 दिनों तक युद्ध चला। इस जंग में 1100 लेबनानियों की मौत होई। जबकि 165 इस्रेली मारे गये थे। 7 अक्टूबर 2023 के हमले से पहले इस्रेल लेबनान बॉडर करीब करीब शांती रहा। कभी कभार लेबनान की दरब से इस्रेल में ड्रोन और रॉकेट से हमले होते रहे। जबकि इस्रेल ने 2007 से 2022 तक 22 हजार बार लेबनानी वायुसीमा का उल्लंगन किया है। इस्रेल ने पहले से ही क्लियर कर रखा है कि हमास के आतन की धर्ती के किसी भी कोने में छुपे होंगे, उनकी तलाश की जाएगी और उनका खत्मा किया जाएगा। अरूरी को बेरूत में घुश कर मारना इसी कड़ी में है। यही कारण है कि हमास के नेता कभी कतर, कभी ईराग, तो कभी लेबनान में ठिकाने बदल कर अपनी जान बचा रहे हैं। दूसरी तरफ इस्रेल की खुफ्या एजेंसी मोसाद में इन सारे नेताओं को ट्रैक करने के लिए अपनी टीमे लगा रखी है। कतर और इरान में हमास के नेताओं पर हमले से युद्ध बढ़क सकता है। लिहाज़ा इस्रेल हमास के नेताओं के लिबनान जैसे देशों में आने का इंतजार करता है। ऐसा ही हमास के डिप्टी चीफ अरूर के साथ भी हुआ। जब तक कतर में था सुरक्षित था लेकिन इरान से होता हुआ जब लिबनान पहुँचा तो ड्रोन हमले में मारा गया। इस्रेल का मैसेज लाउड एंड क्लियर है। कतर और इरान से अभी उलजना नहीं। हेजबुला, हमास और हूथी को शोड़ना नहीं।